क्या अखलेश यादम अब लखनों के केजरिवाल बनेंगे सवाल इसलिए कि इन दिनों केजरिवाल के साथ उनकी कुछ जादा ही छणने लगी है और इधर केजरिवाल खुश है कि चलो कोई तो मिला टाइम पास के लिए अखलेश यादम ने केजरिवाल को बताया कि वो एक दूसरे के साथ साथ है दिल्चस्प ये है कि दोनों ने नतीजों के बाद की रणनीती पर विचार विमर्ष तक कड़ डाला आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग ने कहा कि केजरिवाल और अखलेश यादम ने फोन पर आगे की नडनीती पर चरचा की है इसके बाद अखलेश यादम ने संजे सिंग के साथ एक तस्वीट ट्वीट कर लिखा कि आपके साथ है फिर केजरिवाल ने लिख मारा हम भी आपके साथ है सवाल ये है कि मोदी के खिलाफ कितने लोग कितनी तरह का गुट बनाएंगे एक तरफ यही काम सोरिया गान्थी जोर शोर से कर रही है के चंशेकर राव भी अपनी तरह से लगे हुए है और अब केजरिवाल साहब भी लग गये है इसी काम में इस बीच इन सब से ममता बनर जी छुटक गई नतीजों के बाद कुछ और किनारा करेंगे लेकिन लगता नहीं है कि ऐसी कोई कोशिश अंजाम तक पहुच पाएगी क्योंकि हर किसी को नेतागिरी जहारने की आदत है रही बाद केजरिवाल की तो उनको सियासत का जो रोग है वो लाइलाज है उन्हें ना तो रहुल गांधी ने कोई भाव दिया और ना ममता बनर जी ने ना मायावती ने पास फटक ने दिया और किसी दूसरे ने अब अखिलेश उन्हें मिले है दोनों किस दोस्ती का अंजाम भी देखना दिल्चस्प होगा क्योंकि अगर अखिलेश केजरिवाल से सियासी ज्यान लेकर आगे का रास्ता तैक करेंगे तो योगी जी को विशेस साफधानी बरतनी होगी और मायावती को भी फिलहाल तो बुआ बबुआ की जोड़ी संकत में है अखलेश शायद इसलिए अपने लिए केजिरिवाल का रास्ता खोज इने निकले है विए रिप